नमस्कार, राजनीतिक विज्ञान कक्षा 6 का दूसरा अध्याय आज हम देखते हैं, जिसमें हम विविधताओं और भेदभाव के बारे में बात करेंगे। पिछली कक्षा में हमने देखा कि भारत में किस तरीके से अलग अलग प्रांत के नाम पर, धर्म के नाम पर, संस्कृति के नाम पर अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग विविधताएं पाई गई हैं। पर जहाँ पर ये विविधताएं ज़्यादा होती हैं वहाँ पर भेदभाव और असमानताएं भी ज़्यादा होंगी। तो इस भेदभाव और असमानता को अब हम यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। अगर भारत को हम देखें तो भारत में लगभग विश्व भर के 8 अलग अलग धर्म पाए गए हैं, 1600 भाषाएं पाई गई हैं और 100 अलग अलग प्रकार के नृत्य पाए गए हैं। इसके बावजूद भी हम दो चीज़ें हैं जिस पे अक्सर चर्चा करते हैं, एक है प्रेजुडिस और दूसरा है स्टीरियोटाइप। इन दोनों ही शब्दावली में बहुत ही महत्वपूर्ण अंतर है। प्रेजुडिस में हम बोलते हैं कि हमारा किसी भी व्यक्ति या संप्रदाय के प्रति एक नेगेटिव थॉट है या गलत भावना जुड़ी हुई है। तो जैसे कि अपार्थाइड एक मूवमेंट था जिसमें श्वेत श्याम लोगों के में भेदभाव किया गया था। तो व्यक्ति अपना एक ओपिनियन बना लेता है उसके स्किन के कलर के बेसिस पे, उसके पहनावे के बेसिस पे या उसके भाषा के आधार पर, और वो भेदभाव यूजुअली नेगेटिव फीलिंग से एसोसिएटेड होता है या गलत भावनाओं से जुड़ा हुआ होता है, तो उसको हम बोलते हैं प्रेजुडिस। दूसरी तरफ हमारे पास स्टीरियोटाइप है। स्टीरियोटाइप प्रेजुडिस से भिन्न है। यहाँ पर अंतर समझना बहुत ज़रूरी है। स्टीरियोटाइप की हम जब बात करते हैं तो हम बोलते हैं कि हमारा किसी व्यक्ति या संप्रदाय के प्रति एक पूर्ण से स्थापित या एक पहले से स्थापित एक नोशन है कि ये लोग इस तरीके से रहते हैं, ये लोग इस तरीके से खाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो जो फीलिंग है, वो जो थॉट है, वो नेगेटिव हो। वो नेगेटिव भी हो सकता है, वो पॉजिटिव भी हो सकता है, पर हमारा मानना ऐसा है कि वो लोग ऐसा करते हैं। ये चीज़ एक स्टीरियोटाइप हो गई। यूजुअली हम बोलते हैं कि लड़के रोते नहीं हैं, तो ये एक प्रकार का स्टीरियोटाइप हो गया। अगर आपको कोई लड़का रोता हुआ दिखेगा तो आप बोलेंगे कि ये नॉर्मल नहीं है, रोती लड़कियां हैं। तो ये एक चीज़ हो गई जो स्टीरियोटाइप है। इसमें पॉजिटिव या नेगेटिव फीलिंग्स की हम बात नहीं कर रहे हैं। दूसरा, हम ये कहते हैं कि डिसेबल्ड जो टर्म है वो अब हम काम में नहीं लेते हैं, या विकलांग टर्म हम काम में नहीं लेते हैं, हम काम में लेते हैं दिव्यांग, या हम ये बोलते हैं कि ये वो बच्चे हैं जिनको कुछ स्पेशल नीड्स चाहिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, बात तो वही हो गई, पर हमने अपने बोलने के सलीके को या बोलने के तरीके को बदल लिया है। तो हम ये बोलने की जगह जिससे वो उनको बुरा लगे, हम उसी चीज़ को दूसरी तरीके से रख सकते हैं। हम डिसेबल्ड की जगह हम उसको स्पेशल नीड्स बोलते हैं। तो ये एक और तरीका है इसको समझने का। अगला है असमानता और भेदभाव पर बात करने की। जब हम असमानताओं और भेदभाव की बात करते हैं तो यूजुअली ये दोनों ही चीज़ें प्रेजुडिस या स्टीरियोटाइप से उत्पन्न होती हैं। तो समाज में जितनी भी असमानता है और जितने भी भेदभाव हैं, ये सभी आपके या तो स्टीरियोटाइप से जन्म लेंगे या प्रेजुडिस से जन्म लेंगे। प्रेजुडिस तो पूर्णतः जैसा कि हमने कहा नेगेटिव फीलिंग्स पे होता है, पर स्टीरियोटाइप भी कुछ हद तक नेगेटिव फीलिंग्स पे हो सकता है। यूजुअली जो हम असमानता या भेदभाव देखते हैं वो किस किस के आधार पे होता है? वो व्यक्ति की आर्थिक स्थिति के आधार पे हो सकता है, उसके धर्म के आधार पे हो सकता है, उसके पहनावे के आधार पे हो सकता है, उसके रहन सहन के आधार पे हो सकता है। BR Ambedkar, जिनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा गया है, वो माहर ट्राइब, माहर कास्ट से थे, जो कि उस समय दलित माने जाते थे, और शेड्यूल कास्ट, जो दलित शब्द है वो बाद में शेड्यूल कास्ट के लिए काम में लाया गया। दलित को उस समय किसी भी मंदिरों में एंट्री नहीं दी जाती थी, स्कूल में साथ बैठ के पढ़ाई नहीं करवाई जाती थी। तो 1901 में जब वो गोरेगांव के लिए ट्रेन पकड़ रहे थे गोरेगांव स्टेशन से, तो उन्हें ट्रेन में बैठने नहीं दिया। तो जब ये सब एपिसोड हुए तो उन्हें लगा कि इन सभी व्यक्तियों के लिए हमें कुछ करना होगा और समाज में बदलाव की ज़रूरत है। तो तब से BR Ambedkar के साथ जो पहला इंसिडेंस हुआ उसके बेसिस पे उन्होंने ये मूवमेंट चालू किया, जिसमें हमने बोला कि हम किसी भी प्रकार की असमानता या भेदभाव को देश से हटाने की कोशिश करेंगे, और इसीलिए इनको बाद में दलित समाज का लीडर भी माना गया। जब हम समानताओं की बात करते हैं तो समानता सिर्फ दलित के लिए नहीं है, समानता महिलाओं के लिए भी है, समानता जनजातियों के लिए भी है, और समानता जो पीजेंट्स लोग हैं, जो श्रमिक लोग हैं, उनके लिए भी है। शुरुआती तौर पर हम ब्रिटिशर्स से लड़ रहे थे, पर ब्रिटिशर्स के जाने के बाद भी ये समानताएं बहुत गहराई तक असर कर गई हैं। अगर आज के कुछ वर्षों के पूर्व हम न्यूज़पेपर्स में भी देखें या अखबारों में भी देखें तो उत्तर प्रदेश में सहारनपुर में अक्सर दलितों के खिलाफ अत्याचार की घटनाएं सामने आती हैं। इसी तरीके से देश के अलग अलग कोनों से ये घटनाएं सामने आती हैं। तो दलितों की उस समय कुछ मुख्य डिमांड्स थी कि उन्हें समान अधिकार में मंदिर में एंट्री का मौका दिया जाए, समान अधिकार में स्कूल्स में पढ़ाई का अवसर दिया जाए। इसी तरीके से जो महिलाएं थीं उनका ये मानना था कि उन्हें पढ़ाई के लिए बराबर अवसर मिलने चाहिए। संविधान जब आया तो संविधान ने, जब भारत का संविधान लिखा गया तो उस संविधान में साफ साफ ये बात आई कि सभी को समान अधिकार दिया जाएगा और जो छुआछूत है, भेदभाव है, अनटचेबिलिटी है, उसको पूर्ण रूप से एबॉलिश कर दिया जाएगा या कानूनी तौर पे ख़त्म कर दिया जाएगा। सभी लोगों को एक स्टैंड पे लाने के लिए इक्विटी ज़रूरी थी, तो सरकारी नौकरियों में रिजर्वेशंस लाए गए, सरकारी नौकरियां सबके लिए खोली जाने लगी। पहली बात तो सबके लिए खोली जाने लगी और फिर दूसरी बात इन लोगों के लिए आरक्षण आया। और फिर हमने बोला कि जो गरीब हैं, जो मार्जिनलाइज्ड हैं, उनको भी समान अवसर मिलने चाहिए। किसी भी प्रकार का जाति का, धर्म का, भाषा का भेदभाव नहीं होना चाहिए, क्योंकि भारत एक सेकुलर नेशन है। हम बोलते हैं कि सभी धर्मों को यहाँ पर रहने का और सभी धर्म के लोगों को यहाँ पर रहने का समान अधिकार है। तो ये कुछ प्रमुख चीज़ें थी जो हमने राजनीतिक विज्ञान के दूसरे अध्याय में समझी। हम आगे के और अध्याय लेके आएंगे, तो आप चैनल पर बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।